चिंतन शिविर के प्रदेश समन्वयक पूर्व शिक्षा मंत्री विधायक वासुदेव देवनानी के मुख्य वक्ता के रूप में बोलते हुए चिंतन शिविर की कार्य योजना व स्वरूप पर प्रकाश माधव गौशाला में आयोजित बैठक में दिया। देवनानी ने अपने उद्बोधन के दौरान कार्यक्रम एवं अभियान, मीडिया एवं IT cell, मोर्चा एवं प्रकोष्ठ की रचना एवं कार्यशैली विषयों पर अपने विचार व्यक्त करते हुए कहा कि किसी भी संगठन के लिए निरंतर कार्यक्रम होते रहने चाहिए, साथ ही समय समय पर विभिन्न विषयों को लेकर अभियान भी चलाए जाने चाहिए ताकि कार्यकर्ता का अनुभव बढ़ता रहे, जिसका लाभ संगठन को मिले और साथ ही आम जनता से जुड़ाव भी लगातार बना रहे। भाजपा जिला अध्यक्ष लादूलाल तेली ने चिंतन शिविर में कहा कि चिंतन शिविर के माध्यम से हम सभी कार्यकर्ताओं के बीच आपसी तालमेल, संवाद, समन्वय बना रहे और हम सभी मिलकर संगठन के कार्य को मजबूती से करें तथा प्रदेश और केंद्र द्वारा दिए गए सभी कार्यक्रमों को जनप्रतिनिधि, पार्टी पदाधिकारी और कार्यकर्ता मिलकर पूरी सक्रियता के साथ काम करेंगे तो पार्टी मजबूत होगी। समापन सत्र में जिला संगठन प्रभारी रतनलाल गाडरी ने अपने संबोधन में कहा कि भाजपा में संगठन की दृष्टि से मंडल को केंद्र बिंदु मानते हुए सभी संगठनात्मक कार्यक्रम किए जाएँगे ताकि मंडल के साथ साथ बूथ की रचना भी मजबूत बन सके। आने वाले समय में प्रदेश सरकार की जन विरोधी दमनकारी नीतियों के विरोध में भाजपा द्वारा बड़े स्तर पर विरोध प्रदर्शन के कार्यक्रम एवं आंदोलन किए जाएँगे। विधायक विठल शंकर अवस्थी ने केंद्र की मोदी सरकार की उपलब्धियाँ एवं जन कल्याणकारी योजनाओं के बारे में बताते हुए कहा कि देश के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में आज भारत पुनः विश्व गुरु बनने की ओर अग्रसर है। देश में आतंकवादी घटनाओं पर विराम लगा है। धारा तीन सौ सत्तर एम पैंतीस ए हटने के बाद भी देश में शांति है। साथ ही राम मंदिर का निर्माण भी वर्तमान समय में हो रहा है। देश की अस्मिता से जुड़ा हुआ मुद्दा है। कोरोना जैसी महामारी के निदान में भी केंद्र की मोदी सरकार ने बड़ी तत्परता दिखाई। चिंतन शिविर के बाद देवनानी ने मीडिया से बातचीत करते हुए प्रदेश की गहलोत सरकार पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि प्रदेश की गहलोत सरकार खुद की कुर्सी बचाने के चक्कर में जनता पर महँगाई थोप रही है। पेट्रोल डीजल के दाम केंद्र से कम कर दिए, लेकिन चार पांच रुपए कम करने के नाम पर गहलोत सरकार बिजली के दाम बढ़ाकर भरपाई में लगी है। अध्यापकों के पैसे लेकर ट्रांसफर मामले में भी देवनानी ने गहलोत सरकार को आड़े हाथ लेते हुए तबादला उद्योग चलाने वाली सरकार करार दिया है। उन्होंने मंत्रिमंडल के विस्तार में हो रही देरी पर बोलते हुए कहा कि गहलोत जानते हैं कि विस्तार के चंद दिनों बाद ही उनकी सत्ता चली जाएगी, इसलिए विस्तार को टाल रहे हैं।
भीलवाड़ा में भारतीय जनता पार्टी का ज़िले का चिंतन शिविर था, जिसमें सात सत्र थे। उन सत्रों में सारे ज़िलों में इस प्रकार के कार्यक्रम हो रहे हैं और उसमें लगभग चयनित ऐसे 35-40 कार्यकर्ता हर चिंतन शिविर में भाग ले रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे आचार्य महाश्रमण जी के दर्शन करने का मौका मिला। शिक्षा पे उनके साथ कुछ चर्चाएँ, उन्होंने मार्गदर्शन किया। और फिर अभी हमारे एक कर्मठ कार्यकर्ता राम गोपाल जी पारीक, जिनका निधन छियानवे वर्ष की हुआ, उन्होंने इस पार्टी को यहाँ पे खड़ा किया, सींचा, उनको श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए आज आपके बीच में उपस्थित हुआ हूँ। और इस वार्ता में राजस्थान सरकार के बारे में मेरा इतना कहना है कि इस समय कांग्रेस भ्रष्टाचार में आकंठ तक डूबी हुई है। कल जिस प्रकार से शिक्षक सम्मान समारोह में मुख्यमंत्री जी के सामने सारे उनके पूछने पर सारे शिक्षकों ने एक स्वर से कहा कि पोस्टिंग और तबादलों में पैसे लिए जा रहे हैं, इससे ज़्यादा शर्मनाक बात किसी मुख्यमंत्री के सामने हो नहीं सकती। ये नैतिकता के आधार पर मैं मांग करूंगा कि वे तत्काल त्यागपत्र दें, क्योंकि भ्रष्टाचार की एक घटना तो ये सामने आई, उसके अलावा भी फिर राजस्थान में एसीबी लगातार रोज़ एक दो तीन केसेस पकड़ रही है, फिर उस पर भी अभियोजन के लिए स्वीकृति न देना यह नितांत चिंतनीय है। इसका मतलब मुख्यमंत्री की शह पर ही इस तरह का भ्रष्टाचार हो रहे हैं। और उसके साथ जिस प्रकार से पेट्रोल डीजल के भाव राजस्थान सरकार ने कल जो चार रुपये और पाँच रुपये कम किए, एक तरह से ऊंट के मुंह में जीरा है। आज भी राजस्थान के अलावा जो सीमावर्ती प्रांत हैं उनमें पेट्रोल डीजल चौदह रुपये से पंद्रह रुपये तक कम है। तो मेरी मांग है कि सारे राज्यों के आसपास के राज्यों के बराबर राजस्थान सरकार भी इतना वेट घटाए कि सब और समान दर से सबको पेट्रोल डीजल मिले बाकी प्रांतों के आधार पे, जिसके कारण से हमारे सीमावर्ती ज़िले के पेट्रोल पंप व्यवसायियों को भी बराबर का रो, रोज़गार मिल सके, इसकी व्यवस्था करें। और केवल उन्होंने पेट्रोल डीजल के भाव तो नौटंकी जनता के दबाव, विपक्ष के दबाव पे थोड़ा सा कम किया, लेकिन उसके दूसरी आड़ में जनता की जेब पर बिजली के बिल बढ़ा करके, उसमें फ्यूल सरचार्ज बढ़ा करके और उनकी जेब पे भी डाका डाला है। यानी इन्होंने घोषणा की थी कि हम बिजली के दाम नहीं बढ़ाएंगे, और आज नौवीं बार इन पिछले तीन साल के अंदर भाव बढ़ा करके जनता को धोखा दिया है। जनता के चक्कर में रख करके इन्होंने वोट तो हासिल कर लिए, लेकिन आज चाहे वो किसान हो, चाहे युवा हो, चाहे आम जन हो, सारे के सारे त्रस्त हैं। इसलिए मुख्यमंत्री को अपनी केवल सत्ता के अलावा किसी प्रकार का और कोई काम नहीं बचा कि रात दिन सचिन पायलट का उनको डर बनाए हुए है। इसलिए पिछले सवा साल के अंदर न तो इन्होंने अपनी पार्टी का गठन किया है, न कोई ज़िले की कोई समिति है, न कोई ज़िले का कोई अध्यक्ष है। उसकी चिंता किए बिना केवल मोदी जी, भाजपा और आरएसएस को गाली देने के अलावा इनके पास किसी प्रकार का कोई कार्यक्रम नहीं है। राजस्थान में चाहे थाने हो, चाहे स्कूल हो, चाहे मंदिर हो, चाहे बाकी जगह हो, धार्मिक स्थान हो, सभी जगह आज महिला की इज्जत अस्मित असुरक्षित है। इसीलिए हम मांग करेंगे मुख्यमंत्री जी आप जागो, जनता को राहत प्रदान करो, केवल जनता को लूटो मत। और आपकी सत्ता निश्चित रूप से कुछ चंद दिनों की मेहमान है, क्योंकि जिस दिन मंत्रिमंडल का विस्तार होगा उसी दिन सरकार ताश के पत्तों की तरह ढह जाएगी। इसलिए हम सात सवा साल तो इसको टाल दिया, अब केंद्र के दबाव में सुनेगा आप जल्दी करने जा रहे हो, आप करो, आपकी पार्टी का आंतरिक विषय है, लेकिन आपकी सरकार अब अधिक दिनों तक नहीं रहेगी। इसलिए आप जनता की चिंता करो, जनता को राहत प्रदान करो।
ठीक ओके।